International politics has lot to do with perception. कहीं ऐसा तो नहीं है कि हर जगह China China China. क्या China वाकई एक हेजेमॉन बनने वाला है? हेजेमॉन का मतलब होता है कि ग्लोबल पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सिस्टम पर सिंगल पावर, यानी कि China जो कहेगा वैसे पॉलिटिकल सिस्टम चलेगा। China जिन देशों की ग्रुपिंग्स को बनवाना चाहेगा वो बनवा पाएगा। China इंटरनेशनल इकोनॉमी में जिन प्रिंसिपल्स को अप्लाई कराना चाहेगा वो करा पाएगा। कुछ ऐसा जैसे कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद यूएस करा पाया था। कई एनालिस्ट ने कहा कि China ऐसा करने वाला है। There's lot of hoopla hola about China. By the end of this video, you are going to have a moksha-like feeling with regard to this particular topic. हम इस टॉपिक को इसके रूट से पकड़ेंगे और उसके बाद प्रेजेंट तक लेकर जाएंगे, तो आखिरी तक बने रहिएगा। और लास्ट में मैं इससे एक क्वेश्चन भी बनाऊंगा प्रीलिम्स और मेंस, तो वो आप अटेम्प्ट कर लेंगे। What is hegemony? वर्चस्व। वर्ल्ड में वर्चस्व एक का ही होता है। इसको लेकर एक हेजेमनिक स्टेबिलिटी थियरी भी है जो कहती है कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में एक वर्चस्व होना तो सबके लिए बेस्ट है, वो ऑर्डर बनाकर रखता है क्योंकि अथॉरिटी एक के पास रहती है, तो ट्रिगर एक के पास है तो बाकी सब उसके हिसाब से चलेंगे। अगर कई लोगों के पास, मतलब कई देशों के पास इतनी शक्ति हो गई, ट्रिगर लेकर घूम रहे हैं, तो हर कोई अपने हिसाब से वर्ल्ड अफेयर्स को चलाने की कोशिश करेगा। लेकिन एक और रूल है कि हेजेमोनी आती है फिर डिक्लाइन होती है। जैसे एक समय पर पैक्स ब्रिटिकाना, यानी कि ब्रिटेन का वर्चस्व, और फिर ब्रिटेन के वर्चस्व का डिक्लाइन, और फिर अमेरिका का वर्चस्व, और अब अमेरिका के वर्चस्व का डिक्लाइन। तो अब नेक्स्ट कौन है? कौन है नेक्स्ट? चलिए पता करते हैं। China के बारे में इस बुक में बाय विलियम टी रोवे कहते हैं कि करीब 2000 सालों तक China रीजनल हेजेमोन रहा था ईस्ट एशिया में। यह है आपका East Asia, China regional hegemon, यानी कि यहां के अफेयर्स पर तो China का प्रभाव था, यहां की डायनेस्टीज का प्रभाव था। लेकिन फर्स्ट ओपियम वॉर होता है 1839 और उसके बाद से China के बुरे दिन शुरू हो जाते हैं। इसके बाद ऐसा होता है कि अनइक्वल ट्रीटीज, सिस्टमैटिक एक्सप्लोइटेशन होता है China का। China के इतिहास में आज भी उसको माना जाता है सेंचुरी ऑफ ह्यूमिलिएशन। और यह भी कहा जाता है कि China इतना ज्यादा रिसर्जेंट, एक्सपेंशनिस्ट शायद इस वजह से है क्योंकि उसके इतिहास में ये पेन है और वहां के लीडर्स इस पेन का इस्तेमाल करते हैं टू जस्टिफाई एक्सपेंशन। क्या तुम्हें ऐसा दोबारा बनना है? नहीं, तो बताओ क्या चाहिए? दुनिया चाहिए। तो एक्सपेंड करेंगे इकोनॉमिकली और फिर militarily. That's how China's foreign policy reflect its past pain.
वर्ल्ड वॉर टू और फाइनली इस ह्यूमिलेशन का अंत होता है, क्योंकि इस ह्यूमिलेशन में मेजरली शामिल था जापान। अब वर्ल्ड वॉर टू में जापान हार चुका था, अब जापान तो हार गया, चलिए ठीक है। अब यहां पर China के रिपब्लिक का राइज हुआ, यानी कि किंग डायनेस्टी कमजोर हो चुकी थी। और मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, who is regarded as father of Chinese republic? जरा कमेंट में बताइएगा, लाइव में नहीं, कमेंट में। खैर, उसके बाद नाइनटीन सेवेंटीज आया और लेट नाइनटीन सेवेंटीज में डेंग जियाओपिंग बने मॉडर्न China के आर्किटेक्ट। लेकिन मैंने जो सवाल पूछा था, क्या पूछा? फादर ऑफ China रिपब्लिक, वो आपको बताना है। नाउ डेंग जियाओपिंग ने पॉलिसी बनाई कि bide your time, hide your strength, यानी कि अभी अपनी मजबूती को दिखाओ मत, क्योंकि दूसरा इनसिक्योर हो सकता है जो आपकी मदद करना चाहेगा। क्योंकि कोई नहीं चाहता ना, कोई आपका भला सब चाहते हैं, लेकिन ऐसा भला नहीं चाहते कि आप उनको सरपास कर दो। That's why bide your time, समय का इंतजार करो। समय चलता रहा, नाइनटीन नाइंटीज़ आए और China ने कहा कि हम पीसफुल डेवलपमेंट कर रहे हैं, पीसफुल पीसफुल राइज है हमारा, हमारा किसी से कोई दुश्मनी नहीं है। उस समय यूएस वाज लाइक, यार China तुम्हें सपोर्ट करने के लिए हम खड़े हैं। यूएस को लग रहा था इस इन दिस 1970 से 1990, यानी कि ये जो दो दशक थे, यूएस को लग रहा था अरे हमारा बहुत बड़ा अचीवमेंट हो गया, हमने यूएसएसआर कम्युनिस्ट ब्लॉक से एक इतना बड़ा कम्युनिस्ट लीडर नेशन ले लिया है अपनी तरफ। देखो हमने उसकी इकोनॉमी को ओपन कर दिया और कैपिटलिस्ट बेसिस पे उसकी इकोनॉमी चल रही है। और यहां पर यूएस के कुछ स्कॉलर्स ने वहां के राष्ट्रपति को बताया, अरे आप सर कैपिटलिज्म तो एक ड्रग है, आप इनकी इकोनॉमी को ओपन तो कराइए, एक बार इनको पैसा चखने तो दीजिए सर, इनकी पॉलिटिक्स बदल जाएगी, फिर ये लिबरल डेमोक्रेसी बन जाएंगे आपके जैसी। यूएस ने कहा ठीक है, China बताओ तुम्हें क्या चाहिए। China ने कहा इन्वेस्टमेंट सर, ऑर्डर सर, हम तो एक्सपोर्ट करेंगे, चीप लेबर, और मैन्युफैक्चरिंग करना स्टार्ट किया, एक्सपोर्ट करना स्टार्ट किया। लेकिन उन्होंने बहुत हल्के में ले लिया था China को, डेंग जियाओपिंग की स्ट्रेटजी को। डेंग जियाओपिंग ने कहा कि यहां पर चाइनीज काइंड ऑफ सोशलिज्म रहेगा। मतलब क्या था कि इकोनॉमी को हम ओपन करेंगे, लेकिन हम डिसाइड करेंगे कितना किस स्फेयर में। यूएस ने कहा मंजूर। दूसरा कहा पॉलिटिक्स हमारी कम्युनिज्म वाली रहेगी, अपना काइंड ऑफ कम्युनिज्म। यूएस ने कहा मंजूर। पीछे पीछे सोच रहा था अरे जल्दी बदल जाएंगे, क्योंकि कैपिटलिज्म बढ़ता है, लोगों के पास इकोनॉमिक पावर बढ़ती है, तो लोग अब ज्यादा आगाह हो जाते हैं, लोग डिमांड करने लगते हैं अधिकारों की, और फाइनली ट्रांजिशन हो जाता है लोकतंत्र की तरफ। लेकिन China में ऐसा कुछ हुआ नहीं, China ने इनकी थ्योरी को रिजेक्ट कर दिया एक तरीके से। अब 1990 में यूएसएसआर का तो डिसइंटीग्रेशन हो गया, रशिया बन गया, वहां तो येल्स्टीन आए और वो खुद कहने लगे कि चलो यूएस हमें कोई पंगा नहीं करना। इधर China अब अपने सुर बदलने लगा था, China एक पोटेंशियल थ्रेट बनने लगा था और स्टेटस को को चैलेंज करने लगा था।
लेकिन अब भी यूएस की आंखें नहीं खुली थी। हालांकि कुछ स्कॉलर्स ने कहा खुल जानी चाहिए, नहीं खुली थी। आया 2008, 2008 में रिसेशन हुआ। अब डेंग की जो स्ट्रेटजी थी, डेंग जियाओपिंग की, वो काम कर गई, यानी कि Europe, USA, they were majorly affected, लेकिन China इफेक्ट नहीं हुआ। क्यों? डेंग ने कहा था कितनी इकोनॉमी खोलनी है हम डिसाइड करेंगे, यानी कि इनकी इकोनॉमी इतनी डिपेंडेंट नहीं हो पाई। इन्होंने अगर उनको एक्सपोर्ट कर रहे थे तो इसके अलावा अल्टरनेटिव एक्सपोर्ट मैकेनिज्म भी खड़े कर चुके थे, कुछ डोमेस्टिक कंजप्शन भी चल रहा था, तो इन पर इफेक्ट इतना नहीं हुआ। लेकिन इतने सालों से जो एक्सपोर्ट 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 कर रहे थे, तो मुझे बताओ डॉलर मिलेगा कि नहीं? यूएस डॉलर मिला इनको। जब यूएस डॉलर मिला तो इनका फॉरेक्स में यूएस डॉलर रखा था। तो इस फाइनेंशियल क्राइसिस में अब यूएस को जरूरत पड़ी अपनी इकोनॉमी को रिवाइव करने की। China ने कहा टेंशन क्यों ले रहे हो, हम आपके छोटे भाई हैं। यूएस ने कहा हाँ हाँ तुम्हें तो हमने ही सपोर्ट किया था ना। China ने कहा हाँ उसको गिनो ही मत सर, आप बताओ आपको क्या चाहिए। यूएस ने कहा यार फाइनेंशियल क्राइसिस है। तो China ने कहा ऐसा करो ना, आपकी जो गवर्नमेंट के बॉन्ड है मैं खरीद लेता हूं, यानी कि आप हमें गवर्नमेंट पेपर दो जिस पे लिखा है मान लो एक लाख डॉलर, एग्जाम्पल ले रहा हूं, और इतने समय बाद आपको ज्यादा बढ़ाकर आप मतलब हमें दे दोगे। तो एक तरीके से China ने कहा मेरे पास फॉरेक्स में बहुत डॉलर पड़ा है, मैं आपको डॉलर देता हूं, आप अपना डेट वाले क्राइसिस को सॉल्व करिए और आप मुझे पेपर दीजिए, मैं तो पेपर से खुश हूं। लेकिन वो पेपर इनके फेडरल रिजर्व की गारंटी होता है, यानी कि जब China कहेगा ये फेडरल रिजर्व की गारंटी जरा डॉलर निकालो, तो फिर इनको निकालना होगा विद जो भी उस पर टाइम मेंशन होगा। तो इन्होंने गवर्नमेंट बॉन्ड खरीदने स्टार्ट कर दिया। आपको नहीं लगता ये अपने आप में एक बड़ा इंडिकेशन था कि अरे तुम्हारे फाइनेंशियल क्राइसिस में अब सपोर्ट कर रहा है China तुम्हें, राइट? तो अब China को भी समझ में आ गया कि भाई वो बाइडिंग वंस टाइम, अपने समय का इंतजार करना, अब इंतजार की जरूरत नहीं है, अपना टाइम आ गया है। तो अब China ने इकोनॉमी से मिलिट्री की तरफ अपना खर्चा करना स्टार्ट करा, राइट? और इसके बाद से now prospects of Chinese hegemony were visible. अब हम वीडियो के सेकंड पार्ट में हैं, अब हम प्रोस्पेक्ट्स पर बात करेंगे और उसके बाद थर्ड पार्ट में हम कुछ राज खोलेंगे कि एक्चुअली कैसे ये सिर्फ एक शिमरा है, शायद मिराज है जो बनाया हुआ है, इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग China है नहीं। कैसे? पहले प्रोस्पेक्ट्स पर अच्छी अच्छी बातें कर लें जो बाहर दिखती भी हैं। यूएस का हेजेमनिक डिक्लाइन, क्या कहा था कि कोई भी हेजेमनी तब बनती है जब इससे पहले वाले हेजेमॉन का डिक्लाइन हुआ हो। अब जरा देखिए, अगर इससे पहले वाले का आप सोचिए, यूएस का राइज कब हुआ था? वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के दौरान वर्ल्ड ब्रिटेन जो है, जो पैक्स ब्रिटिकाना चल रहा था, ब्रिटेन की हेजेमनी थी कि इनके तो साम्राज्य पर कभी सूरज नहीं डूबता, वो वीक होने लगे थे। वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हुआ, वो फिर वीक थे, वर्ल्ड वॉर सेकंड हुआ। वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद अपॉर्चुनिटी मिल गई यूएस को। खैर यूएस बढ़ता रहा, लेकिन यूएस अब डिक्लाइन में है। डिक्लाइन में कैसे, ये देख लीजिए हालात क्या है। 1976 से आज तक हर साल यूएस ट्रेड डेफिसिट में चल रहा है। खुद यूएस कांग्रेस बजट ऑफिस का ये डेटा है, वो उनका कहना है कि उनका खुद का अनुमान है कि 2080 तक हालात कुछ ऐसे होंगे कि इनके कुल जीडीपी का 716% इनका नेशनल डेट होगा, इन पर उधार होगा 716%। China यूएस का मेन कॉम्पिटिटर है, लेकिन China यूएस डॉलर यूएस को डॉलर दे रहा है और वहां से गवर्नमेंट बॉन्ड खरीद रहा है। तो यानी कि अब शिफ्टिंग हो रही है पावर स्टेटस में। China के प्लस पॉइंट देखिए, forex, one of the largest forex reserve, foreign exchange reserve, economic growth rate double digit में कंसिडरेबल टाइम तक चलता रहा, ओवरटेक कर सकता है 2041 तक, 41 तक China की इकोनॉमी, यूएस की इकोनॉमी को। Burgeoning economic power, foreign investment में China सेकंड बेस्ट ऑप्शन माना जा रहा है आफ्टर यूएस। डेवलपिंग नेशंस में तो टोटल जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट होता है उसमें से 40% तो China ले जाता है। China अपने आप को डेवलपिंग नेशन बताता है। देखिए अब बात यह है कि अगर इन्वेस्टर्स इतना ज्यादा पैसा आज भी China में पंप कर रहे हैं तो इन्वेस्टर्स कहां पैसा पंप करते हैं? अगर वो यूएस के बाद सेकंड नंबर पे China पे पंप कर रहे हैं तो यानी कि China पर वो बुलिश है कि China बढ़ेगा। एक्सपोर्ट ग्रोथ रेट China का जो वर्ल्ड एवरेज है उसका 3 गुना है। वो मैनिपुलेट करता रहता है युआन को कि भाई इस मैनिपुलेट करने से क्या होगा कि अपना जो इंपोर्ट का खर्चा वो बचा लेता है, और अगर उसको लगता है अरे मेरी इकोनॉमी का फायदा ना उठा ले दूसरा कोई, तो इंपोर्ट टैक्स बढ़ा देता है। तो China को कोई कहने सुनने वाला है नहीं। कारण यहां पर इससे पहले आईएमएफ ने कई बार China को कहा, China ने कहा देखो देखो हम ऐसा नहीं करते, सब हम पर आरोप हैं। तो इतना ज्यादा उसने एक्सपोर्ट का अपना नेटवर्क बना लिया है कि इस स्ट्रेंथ का वो इस्तेमाल कर रहा है। मिलिट्री स्ट्रेंथ में देखिए 17.8% के आसपास वो ईयर ऑन ईयर अपना बजट बढ़ा रहा है। इस साल का जो लेटेस्ट है वो देखिए 225 billion US dollar, this is the amount of expenditure they are doing on military. तो आप कहेंगे सर टॉपिक तो ये था कि हमें बताना था कि ओवर एस्टिमेट करना है, यहां तो मुझे लग रहा सही एस्टिमेट। नहीं नहीं, अभी ठहरिए ठहरिए, आने वाला है आगे कहानी। ग्लोबल एनवायरमेंट पॉलिसी, अब देखिए जिसको हेजेमोन बनना होता है तो केवल मिलिट्री पावर इकोनॉमिक पावर से काम नहीं चलेगा। अभी तक आप मैंने दो एस्पेक्ट आपको बताए, आपको वर्ल्ड के मुद्दों पर आगे आना होगा एज अ सोल्यूशन प्रोवाइडर, जैसे कि यूएस आया था इन वर्ल्ड वॉर टू के बाद, ठीक है। तो ऐसे में China भी कह रहा है कि मैं लीस्ट डेवलप्ड नेशंस को ये दिलाना चाहता हूं सुविधा कि वो अगर पोल्यूशन करें भी कुछ साल इन नेक्स्ट फ्यू डिकेड्स तो उनको रियायत होनी चाहिए। क्लीन टेक्नोलॉजी के लिए उनको बाहर से बजट सपोर्ट मिलना चाहिए बाय रिच नेशंस, यानी कि नदर्न नेशंस। China हालांकि खुद वो एनवायरमेंट के सारे रूल्स को फ्लाउट करता है, लेकिन कहता है देखो मैं इस बात को रेस्पॉन्सिबल रेस्पॉन्सिबली हैंडल करना चाहता हूं, तो यहां पर वो अपने पीआर स्टंट करता रहता है। यूएन पीस कीपिंग मिशन में, क्योंकि China already United Nation Security Council का परमानेंट मेंबर है, कहता है अरे हम जो है अपने पीस कीपिंग मिशन में अपना सपोर्ट करते रहेंगे। आइलैंड, ये जो पैरासेल आइलैंड, स्पार्टली आइलैंड, यहां पर उसने अलग से आर्टिफिशियल आइलैंड बना रहा है जिससे कि मैरिटाइम जो उसके क्लेम है वो और ज्यादा बढ़ जाए, क्योंकि यूएन क्लॉज का रूल कहता है कि 200 नॉटिकल माइल तक आप क्लेम कर सकते हो। तो इस तरह के वो आइलैंड बना रहा है बीच बीच में, तो इससे वो शो भी कर रहा है। देखिए पावर का सीधा सा रूल है, केवल कह देने से थोड़ा ना पावर होती है। जो आप चाहते हैं वो कर दें और दूसरे फिर आपके हिसाब से एडजस्ट करते फिरे। This is what China is reflecting कि मेरे पास इतनी पावर है, मैं कर सकता हूं। बीआरआई को China कह रहा है ये तो इकोनॉमिक नेटवर्क है, लेकिन सबको पता है इट्स अ स्ट्रेटेजिक नेटवर्क, क्योंकि यूएस और ईयू को पता लग गया है कि China उनके लिए खतरा हो सकता है, वो दीवारें बना रहे हैं। तो China कह रहा है जब तक तुम दीवार तय करोगे तब तक तो मैं अल्टरनेटिव रूट्स तैयार कर दूंगा। इसका एग्जाम्पल है डेट ट्रैप के थ्रू हम्बनटोटा और कितने अफ्रीकन और अदर नेशंस के जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर कंट्रोल करता जा रहा है। आप कहेंगे अब तो सब क्लियर हो गया कि अब तो हेजमनी है। नहीं नहीं, अभी नहीं है, कहानी अभी बाकी है मेरे दोस्त। अब हेजमनी पर जाने वाले हैं। शशांक त्यागी फॉर यू, ये टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, यहाँ पर आप मेरे साथ कनेक्ट हो जाइए, अपडेट आते रहते हैं। आपका ये बैच स्टार्ट हो रहा है 9 जून से, one of the best batch in India, क्योंकि इससे Comprehensive कुछ नहीं है। हमारे टाइम में ऐसा कुछ नहीं आता था, हमें अलग से फाउंडेशन, फिर टेस्ट सीरीज और फिर बुक्स अलग से लो, मेंटोर तो भूल ही जाओ। यहाँ पे मेंटोर भी आपको मिल रहा है, पर्सनल मेंटोर, जो आपकी आप पर चेक रखेगा whether you are working fine और नॉट। आप अपनी डाउट डायरेक्टली उनको शूट कर सकते हैं। क्रैश कोर्स भी है, बुक्स भी आपके घर भेजी जा रही है। इतना समय तो बुक्स में, नोट्स में ढूंढने में, क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, उसमें लग जाता है। तो 9 जून से स्टार्ट हो रहा है, एडमिशन आर ऑन। आप जाओगे studyiq डॉट कॉम पर मिल जाएगा, त्यागी लाइव कोड लगाकर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट वहां पर मिल जाएगा। PSIR optional 15 June next batch आ रहा है, Tyagi live code, join in. Now सबसे पहले हेजेमनिक स्टेबिलिटी थियरी, जरा देखते हैं कि क्या China सही में हेजेमोन बन पाएगा। क्योंकि हेजेमोन का मतलब केवल ये नहीं होता कि आपके पास इकोनॉमिक पावर है, पॉलिटिकल पावर है। हेजेमोन वो होता है जिसका दूसरा देश माने भी। मतलब अगर वर्ल्ड वॉर टू के बाद यूएस हेजेमोन बना तो कितने सारे देश यूएस के पीछे खड़े थे। क्या China के पीछे या उसके साथ खड़े होने के लिए देश तैयार हैं? और हेजेमोन बनने के लिए पैसा खर्च करना पड़ता है for the welfare of others. क्या China वो करने के लिए तैयार है? China तो डेट ट्रैप में रख रहा है, इतने हायर इंटरेस्ट रेट पर ये प्रोजेक्ट्स में फंडिंग दे रहा है और फिर अपनी ही कंपनियों को वहां पर प्रोजेक्ट दिलवा रहा है। तो China के अराउंड तो ये नेगेटिव सेंटिमेंट स्पेंड कर रहा है, राइट। तो कहने का मतलब है जो यूएस लीड ले रहा था वैसा लीड हमें इस थियरी के हिसाब से भी China में नहीं दिख रही है। China की लीडरशिप में वो एग्जाम्पल्स ही नहीं सेट बैठ रहे। हालांकि China सबकॉन्शियस में रखता है कि हाँ हाँ मैं एक हेजेमोन बनूंगा, लेकिन एक और बात है कि हेजेमोन एक्चुअली तब उभर कर आते हैं जब वर्ल्ड में कोई मेजर क्राइसिस हो, जैसे कि world war first, world war two, ठीक है, उसके बाद इकोनॉमिक डिप्रेशन और इतने क्राइसिस, उसके बाद यूएस का राइज। लेकिन क्या हम कोई वर्ल्ड में ऐसा मेजर क्राइसिस और उसमें China becoming a major solution ऐसा देख रहे हैं? कई लोग कहते हैं पेंडेमिक शायद इसका ट्रेलर तो नहीं था।
पेंडेमिक के थ्रू मेजर क्राइसिस क्रिएट करना और उसके बाद मेजर सॉल्यूशन प्रोवाइडर खुद बन बन जाना। लेकिन मेजर सॉल्यूशन प्रोवाइडर China बन कहां पाया? कितने सारे देशों ने मिलकर एफर्ट्स किए तब जाकर काउंटर कर पाए, है कि नहीं? तो उसमें इन क्राइसिस के बाद वो लीडर निकल कर आता है जो सबके लिए पॉजिटिव सेंटिमेंट, मतलब सबकी नजरों में पॉजिटिव सेंटिमेंट रखता हो, मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहा हो। जैसे कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद यूएस ने स्टार्ट किया एटम्स ऑफ पीस प्रोग्राम, आपको न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी चाहिए हम देंगे, बस इस ट्रीटी पर साइन कर दो कि आप हथियार नहीं बनाओगे। तो खुद तय कर रहा है उनकी सोवरेनिटी के इश्यूज, जिम्मेदारी ले रहा है। Marshall Plan, major reconstruction development programme start कर दिया, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन स्थापित कर दिए, करा दिए, मतलब उसमें अपने फेवर में और दूसरों का भी उसमें सोल्यूशन इस तरीके से स्थापित किया। लेकिन क्या पेंडेमिक के दौरान हमने कोई ऐसा मेजर अचीवमेंट देखा China का? हमने तो नहीं देखा भाई। तो कहने का मतलब है कि जो लीड इन देशों ने ली थी, ब्रिटेन ने, अमेरिका ने, ऐसा हमें कुछ China में नहीं मिला। दीज मतलब institutional arrangement should be created which are led by you, which are providing solutions, ऐसा कुछ नहीं हमें दिखा, राइट। तो यूएस के पास एबिलिटी थी और यूएस के पास विल भी थी। ये कोर होता है हेजेमनी का, विल भी हो और एबिलिटी भी हो। China में ना तो विल है ना एबिलिटी है। आप कहेंगे सर मजाक क्यों कर रहे हो सर, एबिलिटी तो है। कैसे एबिलिटी है? Ability is not just about money, ability is about whether you have those kind of friendships, alliances that you can alter world order. इसको एबिलिटी कहते हैं। चाइनीज पीपल, अगर इनसे ही पूछा गया कि बताओ भाई तुम्हें लगता है तुम्हारा देश सुपर पावर है, केवल 12% देशों ने कहा कि सुपर पावर है। मुझे लगता है कि चाहे इंडिया में अभी हमें पता है we are on the track, but अगर आज भी पूछ लिया जाए आपको लगता है इंडिया सुपर पावर है, आपको लगता है हमारे यहाँ केवल 12% देश कहेंगे कि हम सुपर पावर है, इनसे ज्यादा हम बोल देंगे। नाउ Comprehensive नेशनल पावर, किसी भी हेजेमनी को अगर डिटरमाइन करना हो तो हमें economy, military strength, soft power, alliances, इन सभी एस्पेक्ट को एनालाइज करना होता है। इन सभी एस्पेक्ट्स को एनालाइज करने के बाद जो China का प्रोजेक्शन है वो बहुत ही मीक है। कई लोग कह रहे थे कि PRC will overtake US in twenty first century, लेकिन इस Comprehensive नेशनल पावर इंडेक्स के हिसाब से ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा, क्योंकि इससे पहले भी दूसरे नंबर पर कई देश आए हैं और कई प्रोजेक्शन बनाए गए कि अभी फर्स्ट नंबर पर आ जाएंगे, जैसे जर्मनी। लेकिन क्या हुआ जर्मनी का? नहीं बन पाया। जापान नाइनटीन एटीज़ में कहा जा रहा था अरे जापान यूएस को सरपास कर देगा, कहां हो पाया? क्योंकि जापान के इंटरनल क्राइसिस में फिर जापान फंसता चला गया। ऐसी जर्मनी में हुआ, जर्मनी में अपने पॉलिटिकल क्राइसिस में वो फंसते चले गए अपने इतिहास में, ये इकोनॉमिक क्राइसिस में। तो यानी कि सेकंड से हर कोई फर्स्ट पे आ जाए जरूरी नहीं है China जैसे देश के लिए। जैसे China का जो रूलिंग एलीट है, फॉर एग्जांपल माओ, माओ का कहना था कि हम हेजेमनी नहीं बनेंगे, हेजेमनी में बहुत ज्यादा जिम्मेदारियां होती हैं और कई बार at the expense of own national interest you have to spend, you have to be interventionist, हम वो नहीं करेंगे। जैसे कि आप यूएस का देखो, कितने सालों तक कितना सारा पैसा इन्होंने कहीं वियतनाम में, कहीं कोरिया में, कहीं अफगानिस्तान में, कहीं इराक में रखा, कितने सारे लोगों को वहां स्वाहा करा दिया।
क्या आपको लग रहा है China will do that? नहीं, China वोंट डू दैट। ये सीसीपी चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी है और कम्युनिस्ट पार्टी को पता है कि इतना स्कोप नहीं देना लोगों को कि वो आपको सवाल करने लगे, क्वेश्चन करने लगे। यूएस में फिर भी चल गया था कि लोग सड़कों पर आए, डेमोक्रेसी थी, चलो पॉलिसी में धीरे धीरे चेंज ले आएंगे। सीसीपी के लिए वो बहुत घातक हो जाएगा, उसका मतलब होगा नेक्स्ट रिवोल्यूशन। और इस वजह से इनकी जो सीसीपी है उसमें भी कंसेंसस नहीं है whether they are ready to get to this hegemon role. China का मानना है कि हम मल्टीपोलर में विश्वास रखते हैं और इधर आप देख ही रहे हैं मिस्टर मैक्रॉन को, मैक्रॉन जी मिलकर आए शी जिनपिंग से और कह रहे हैं, मैक्रॉन जी कह रहे हैं देखो हम तो यूएस के हिसाब से चल नहीं सकते, हमें लगता है कि यूरोप के जो इंटरेस्ट हैं वो यूएस से ना निकल कर आए, यूएस ना डिक्टेट करे। तो शी जिनपिंग कह रहे हैं बस तुम ही हो काम के बंदे, ठीक बात बोल रहे हो। तो ऐसे में साथ मिलकर चलने, यानी कि साथ मिलकर वर्ल्ड अफेयर्स में अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ाने की कोशिश करेंगे Xi Jinping. One analysis is this, और इसका मतलब है सिंगल हेजेमॉन तो नहीं बनेंगे। ज्योग्राफी, आप यूएस का एग्जाम्पल लीजिए, ब्रिटेन का एग्जाम्पल लीजिए, दोनों के पास एक प्लस पॉइंट था ज्योग्राफी का। ज्योग्राफी आइसोलेट हो, जहां पर सिक्योरिटी कंसर्न्स बॉर्डर पर आपके मिनिमम हो। भाई इसका एडवांटेज लिया है ना यूएस ने, यूएस के ऊपर कनाडा, नीचे Mexico, Pacific and Atlantic geography. Geography का कनेक्शन सिक्योरिटी से है, ज्योग्राफी का कनेक्शन इकोनॉमी से है। और क्या ऐसा एडवांटेज China के पास है? नहीं है China के पास। China इतने सारे देशों से घिरा हुआ है और इसमें से इतने सारे देशों के साथ तो इसके कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, इनमें से कौन बनने देगा इसको हेजेमॉन भाई? और ये हमें दिख भी रहा है। Many of these nations are joining hands with countries like US, Quad, ASEAN is in good relationship with US to counter China. तो कैसे बन जाएगा हेजेमॉन? लॉजिक है कि नहीं? यूएस के पास दो सीज का एक्सेस, पैसिफिक के थ्रू भी ट्रेड कर रहा था, अटलांटिक के थ्रू भी ट्रेड कर रहा था। ब्रिटेन के पास मल्टीपल सीज का एक्सेस था क्योंकि वो कॉलोनियल टाइम था, तो मैसिव ट्रेड रूट्स एडवांटेज उसके पास थे। लेकिन China के पास है क्या? नहीं है China के पास। China के पास ये वाला एरिया है, केवल पैसिफिक वाला, और यहां पर स्ट्रॉन्ग कंपटीशन में लगे हुए हैं उसके खिलाफ। वेस्टर्न China, अब ये देखिए जिंगजियांग और तिब्बत, अब इनके अंदर की पॉलिटिक्स पर आ जाइए। ये पूरा China और इसमें से कितना बड़ा भाग तो जिंगजियांग है जो अलग होना चाहता है, इधर तिब्बत है जिसको इन्होंने हथियाया हुआ है। तो ये दोनों आजाद हुए तो China है कहां? तो यानी कि इनके internal dynamics are also not in favour of being a hegemon, क्योंकि US became hegemon, internal stability थी, Britain became hegemon, internal stability रही थी उस समय पर। ऑन मैरीटाइम कोस्ट मैंने आपको बताया इनके पास ये वाला एरिया है, पैसिफिक, यूएस के पास अटलांटिक पैसिफिक दोनों की एडवांटेज रही है। इनोवेशन आज के समय में जिस सेंचुरी में हम हैं, इनोवेशन के लिए जरूरी है social network, internet, ICT, information communication technology से इजी नॉलेज शेयरिंग, जिससे कि फास्ट पेस इनोवेशन हो सके। लेकिन क्या China में ऐसा हो रहा है? नहीं। कितने सारे social media websites are not working in China. CCP is innovation strategy is top to bottom, जबकि innovation is bottom to top. हमारे देश में इनोवेशन कहीं से भी आ सकता है। That is what we are focusing upon, we are giving open access, but China ऐसा नहीं कर रहा है। तो यानी कि इससे ये पैसे के बलबूते, गवर्नमेंट पॉलिसी के बलबूते इनोवेशन के एक लेवल को अचीव कर सकते हैं, बट वो जो मैक्सिमम जो लीप होती है फॉरवर्ड, वो ऐसे नहीं होगी, right. Today's knowledge system is different from what was in past. तो ऐसे में पीआरसी को खुद पता है कि ये जो communist ideology of control, that is not going to bring that innovation. अगर China ने फ्यूचर में सोचा भी कि चलो हम इनोवेशन करने के लिए या अदर एस्पेक्ट्स में अपनी एक्सेप्टेबिलिटी बढ़ाने के लिए चलो डेमोक्रेसी के साथ एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो इतिहास गवाह इस बात का कि जब जब डेमोक्रेसी का एक्सपेरिमेंट हुआ है तो कुछ समय जो ट्रांजिशन वाला पीरियड है वो ट्रबलसम रहा है। और मुझे बताइए, China जब सेकंड नंबर पर इकोनॉमी में और अपने आप को एक्सपेंड करना चाह रहा है और इस टाइम पर वो डेमोक्रेसी पे एक्सपेरिमेंट कर दे, तो आपको लग रहा है कि वो पीसफुल होगा? नहीं, वो बहुत ही ट्रबलसम टाइम होगा। ट्रबलसम टाइम का मतलब है कि वो जो चांस है वो छूट ही जाएगा। वैसे भी यहां पर मुस्लिम्स इन जिंगजियांग, तिब्बत में Buddhist and Catholics in other parts, all of them have their own reasons to stand up against CCP. तो कैसे हो जाएगा? अनएम्प्लॉयमेंट बिगेस्ट थ्रेट है। इस समय हालात ऐसे हैं China के कि ग्रोथ रेट डाउन है, और ग्रोथ रेट डाउन होने का मतलब है कि China की सरकार के पास इतनी भी एबिलिटी नहीं है फिलहाल कि जो युवक घूम रहे हैं सड़कों पर उनको भी नौकरी दे पाए। तो कैसे बनेंगे भाई हेजेमॉन? तो कंक्लूजन के तौर पर हम कह सकते हैं कि, कह सकते हैं कि इंटरनल जो अनरेस्ट है China में वो इंक्रीज हो रहा है, स्पेसिफिकली माइनॉरिटी सेक्शन को लेकर। एक समय था डबल डिजिट की ग्रोथ रेट चल रही थी, लेकिन अभी सिंगल डिजिट में है, राइट। 6.5% के आसपास डिक्रीज हो चुका है। तो यानी कि अभी वो बेयरली अपने जो डोमेस्टिक इश्यूज हैं उसको हैंडल करने में लगा हुआ है, लेकिन उसको पता है कि इस डोमेस्टिक इश्यूज को रिजॉल्व करने के लिए उसको पावर प्रोजेक्शन रखनी होगी, तो मिलिट्री में एक्सपेंडिचर करना ही होगा, क्योंकि मिलिट्री में एक्सपेंडिचर करोगे तो इकोनॉमी को भी हेल्प मिलेगी। उसको हम कहते हैं वॉर इकोनॉमी, राइट। तो प्रोडक्शन होगा तो कई लोगों को जॉब मिलेगी, तो उनको भी पैसा सर्कुलेट होगा, क्योंकि फॉरेक्स में तो कमी है नहीं। तो this is what China is doing. Sustained economic growth वो क्रिटिकली नेसेसरी है China के लिए, लेकिन वो अभी नहीं लग रही है क्योंकि उनके अपने कुछ इंटरनल इश्यूज हैं। तो कुल मिलाकर बात ये हुई, एग्जाम्पल हमारे सामने जापान इंटरनल इश्यूज के लिए, फिर वो सेकंड से नीचे आ गया था, तो ऐसा ही प्रोजेक्शन हमें China के लिए लग रहा है। Those who agree mention in comments.
Super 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 agree. Now critically examine the possibility of China becoming hegemon. तो अब तो इतने सारे पॉइंट आपको बता दिए क्रिटिकली एग्जामिन करने में, यानी कि कौन से ऐसे रीजन है जिसकी वजह से नहीं लगता कि China बन पाएगा। ध्यान रखिएगा जब भी क्रिटिकली एग्जामिन हो तो पॉजिटिव वाले पॉइंट भी आपको शुरुआत वाले पार्ट में डालने होते हैं, जिसे बताओ कि अच्छा ये क्लेम आ क्यों रहे थे, राइट। तो लोग लगता है कि अभी थोड़ा वो मोक्ष वाली फीलिंग आ रही होगी इस टॉपिक में, राइट, अंडरस्टैंडिंग बनी है तो कमेंट में करना है मोक्ष, ठीक है। Now Shashank Tyagi for you, ये मेरा इंस्टाग्राम है, टेलीग्राम है, आप यहाँ पर कनेक्ट हो जाइए। त्यागी लाइव आपका डिस्काउंट कोड है, मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिल जाएगा ऑन studyiq कोर्सेज। अभी बेस्ट टाइम है अपनी UPSC प्रिपरेशन को स्टार्ट करने का, 2024 बस समझ लीजिए आने वाला है। If you need any help the whole team is here. फिर मिलते हैं, ख्याल रखिए, जय हिंद।